क्लास की शुरुआत करते हैं। क्लास में पढ़ने वाले हैं Cell. Cell okay, cell के बारे में पढ़ेंगे। दो मिनट रुक जाते हैं, ठीक है, ओके। तो देखो अगर हम लोग यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, Cell की। एक सेकंड इसको सही कर लेते हैं। ओके, तो देखो यहाँ पे हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, यहाँ पे हम लोग बात, बात करेंगे Cell के बारे में, भाई कोशिका के बारे में। बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, जीरो से स्टार्ट करेंगे, हीरो तक के सफर के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे कौन आ चुका है, बिहारी बॉय आ चुके हैं, आपकी पहली क्लास है, वेलकम जी। मैम ठीक नहीं लग रहा, वॉइस मिसमैच, वॉइस मैच का, अच्छा वॉइस मिसमैच नहीं हो रहा क्या? अभी बुलाते हैं हमारे ऑपरेटर जी को, बुलाते हैं। अच्छा मेरे चैनल पे सुनी थी, चलो बहुत अच्छी बात है। ओके ओके प्रिया, देखो भाई बच्चे अभी थोड़ा सा सह लेते हैं, वॉइस मिसमैच हो रहा है, देख लो एक बारी भाई, ठीक है। हाँ जी, तो शायद अब वॉइस मिसमैच का प्रॉब्लम सही हो गया होगा, बिल्कुल हम वही करने गए थे, वॉइस मिसमैच हो रहा था उसको सही कर लिया है, ठीक है। तो गाइज अब देखो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे भाई कोशिका के बारे में, बिल्कुल बातें नहीं करेंगे और फिर सिर्फ हम लोग पढ़ेंगे कोशिका। कोशिका का मतलब क्या है इसको समझने की कोशिश करेंगे बिल्कुल बेसिक से। दिव्या, जैसे कि तुम रीट में हो, पटवार में कोई स्टूडेंट हो, प्लीज क्लास ले, ले लीजिएगा क्योंकि थियोरी है और कॉमन थियोरी है ना, उसी बिहाफ में पढ़ा रही हूँ, सो डोंट वरी, ओके। तो शुरू करते हैं। बिल्कुल राकेश जी गुजर नमस्कार, रोमन जी राकेश क्या है, ठीक है सही चल रहा है, बहुत बढ़िया, ठीक है ओके। तो अभी देखेंगे हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अगर कोशिका के बारे में, तो मैडम कोशिका होती क्या है, ठीक है। जैसे कि आपने कभी प्याज तो खाया ही होगा, है ना, गर्मियों में तो सब भर भर के प्याज खा रहे होते हैं, ठीक है। तो प्याज खाया होगा तो कभी तुमने देखा होगा कि प्याज के ऊपर एक व्हाइट कलर की ना एक झिल्ली निकलती है और उसकी उस व्हाइट कलर की जो मेम्ब्रेन होती है उसके अंदर आपको कुछ ऐसी ऐसी करके स्ट्रक्चर दिखाई देती होगी। बताओ भाई, कुछ ऐसी ऐसी स्ट्रक्चर दिखाई देती है क्या तुमको? गौर से देखना, गौर से देखना उस मेम्ब्रेन को, ठीक है। और अगर ऐसा करके भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा हो तो कुल मिला के बात ऐसी है कि देखो आपके शरीर के टुकड़े कर दो, एक दो, ए, दो से चार करो, चार से आठ करो, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, बत्तीस से चौसठ, आगे करते जाओ, आखिरी में एक ऐसा इतना सूक्ष्म कण आएगा, इतना सूक्ष्म पार्ट आएगा जिसको आपने Cell कह दिया। कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि यदि तुम्हारे शरीर के छोटे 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 टुकड़े कर दो तो आखिरी का ऐसा टुकड़ा जो कि जो है जो आगे और नहीं डिवाइड हो सकता है, बहुत सूक्ष्म, वही कोशिका है। इसका मतलब मैम ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया मैम क्लास ले सकती हूँ क्या मैम, मैं हूँ पटवार से। हाँ बिल्कुल सुंदर जी, बिल्कुल ले लीजिए भाई क्लास, बिल्कुल लीजिए। बिल गेट्स, क्योंकि यहाँ पे बेसिक से स्टार्ट कर रही हूँ ना इसलिए इसको स्टार्ट करवाया, मैराथन में करवाया था वो अलग था, क्योंकि यहाँ पे अब बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करूंगी इसलिए, ठीक है।
हाँ जी, तो देखो यहाँ पे अगर मैं बात कर रही हूँ तो आपके शरीर की सबसे छोटी इकाई, आपके शरीर की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई जो है वो क्या कहलाती है, कोशिका कहलाती है। कोशिका जो है वो क्या मिलकर, काफी सारी कोशिकाएं जो है दोस्तों वो मिलकर क्या बनाती हैं, उत्तक बनाती हैं। क्या बनाती हैं, उत्तक बनाती हैं, ठीक है। आपने सुना होगा, ठीक है, कि आपने संयोजी उत्तक सुना होगा, सुना है कि नहीं सुना? तो संयोजी उत्तक की बात कर रहे हैं तो वो क्या है, एक प्रकार का उत्तक है। वो किससे मिलकर बना हुआ है, वो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है। इसके अलावा मैं बात करूँ तो उत्तक मिलकर अंग बनाते हैं। क्या बनाते हैं, अंग। अंग का मतलब हाथ, नाक, कान, हाथ, पैर, है ना, आपके लंग्स हो गए, आपका किडनी हो गया, आपका लीवर हो गया। तो ये सारे अंगों का निर्माण कौन कर रहे हैं, काफी सारे उत्तक मिलकर ही अंग का निर्माण करते हैं। अंग मिलकर मैम अंग तंत्र बनाते हैं। अंग तंत्र का मतलब हो गया जैसे कि मैं बोलूंगी श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, ये तंत्र, वो तंत्र, ठीक है, ठीक है, हाँ बिल्कुल झंवर मनीष जी आपकी केमिस्ट्री बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। और ऑर्गन मिलकर क्या बनाते हैं दोस्तों, ऑर्गन मिलकर ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गन सिस्टम से बॉडी बनता है। मुझे एक छोटी सी बात बताओ कि तुमने सांस ली, सपोज करो तुम अगर सांस ले रहे हो और तुम्हारे लंग्स जो है या फिर तुम्हारी कुपिकाएं जो है वो आगे उस, उस ऑक्सीजन को नहीं पहुंचा पा रही हैं, तो ना ही तो तुम सांस पूरी तरह से ले पाओगे, ना तुम्हारी बॉडी में डाइजेशन हो पाएगा, और उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि तुम्हारी बॉडी में एटीपी का निर्माण भी नहीं होगा। मतलब एक छोटी सी चीज, एक छोटी सी चीज अगर खराब हो जाए आपके पूरे सिस्टम में से, तो आपका पूरा सिस्टम, इवन सारे सिस्टम रुक जाते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के हमारा शरीर एक दूसरे से जुड़ा हुआ ही है, ठीक है। हाँ हो गई है मनीष जी, कितनी बार कहें, ठीक है। अंजू जी ओके नमस्कार, अनिल जी नमस्कार, ठीक है। चलो तो इस तरह से अगर कोशिका की बात करें तो अगर आप लोग ये कोशिका कोशिका पढ़ रहे हो, कोशिका क्या है, कोशिका कैसे उत्पन्न हुई, कोशिका में क्या है, काफी सारी चीजें पढ़ते हैं, तो दरअसल इस अध्ययन को, इस स्टडी को हम लोग साइटोलॉजी कहते हैं। क्या कह देते हैं दोस्तों, इसको साइटोलॉजी कह देते हैं। साइटोलॉजी का मतलब क्या हो गया, साइटो, साइटो का मतलब हो गया सेल और लॉजी का मतलब हो गया अध्ययन करना। तो कोशिका का अध्ययन करना साइटोलॉजी कहलाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि फादर ऑफ साइटोलॉजी किसको कहते हैं, है ना। नहीं नहीं अलग से नहीं होगी मनीष जी, आ, हाँ ऐसा ही में चल रही है अपनी क्लास, पर वहां पे अभी बायोलॉजी के क्वेश्चंस चल रहे हैं, तो मैं चाहूंगी कि तुम यहीं पे ही पढ़ लो तो बेटर है, है ना। चल तो वहां भी यही रहा है, ठीक है, पर वहां पे क्वेश्चंस चल रहे हैं, ठीक है, ओके। वैसे अलग से चल रही है, है ना, केमिस्ट्री भी वहां पे मैं करवाऊंगी अलग से, ठीक है, ओके ओके। तो चलो देखो भाई, यहाँ पे अगर मैं बात कर रही हूँ, नमस्कार नमस्कार, तो यहाँ पे यदि बात करती हूँ साइटोलॉजी, तो साइटोलॉजी जो है वो क्या है, कोशिका का अध्ययन है। अब मैम कोशिका होती क्या है, कोशिका के अंदर दरअसल होता क्या क्या है, ठीक है। तो आप कोशिका की स्ट्रक्चर अगर देखियो तो देखो कोशिकाएं जो है अलग अलग जो है पादपों में अलग अलग होती, मतलब अलग अलग जीवों में अलग अलग होती है। जैसे प्लांट्स की सेल अलग होगी और ह्यूमन सेल, एनिमल सेल अलग होगी, ठीक है। तो पाँच कुल मिला के कोशिकाएं जो है वो किस तरह से बनी होती है, तो इस तरह से समझो कि ये देखो, ये मान लो कि कोई एक कोशिका है और इस कोशिका के, के अंदर क्या है भाई, एक केंद्रक है। ये एक कोशिका है और कोशिका के अंदर क्या होता है भाई, एक केंद्रक होता है। अब जैसे कि कोशिका के बाहर जो है एक मेम्ब्रेन पाई जाती है, कोशिका के बाहर जो है वो क्या पाई जा रही है, एक मेम्ब्रेन पाई जा रही है, जिसका नाम क्या हो जाएगा, जिसको प्लाज्मा लेमा कहा जाता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहा जाता है, जिसको सेल मेम्ब्रेन कहा जाता है, कोशिका झिल्ली कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई, कोशिका झिल्ली कहा जाता है। बिल्कुल रॉबर्ट हुक आएगा अभी, सभी रुकिए, तसल्ली रखिए, सब आएंगे अभी यहाँ पे, ठीक है। प्रणाम जी, प्रणाम, बिल्कुल प्रणाम। आगे देखिए, यहाँ बिल्कुल सही बोल रहे हो, हिस्टोलॉजी बोल रहे हो ना तुम, आ, हाँ बिल्कुल, क्या नाम है तुम्हारा, राकेश गुजर जी, बिल्कुल सही बात है। तो देखिए यहाँ पे इसको क्या कहा जा रहा है मैम, झिल्ली कहा जा रहा है। क्या कहा जा रहा है, झिल्ली कहा जा रहा है। पर देखो ये झिल्ली ना सिर्फ किसमें प्रेजेंट होती है, ये झिल्ली जो है हम बात कर सकते हैं सिर्फ एनिमल सेल में प्रेजेंट होगी। बाहर आपसे पूछा जाए कि जंतु कोशिका का बाहरी आवरण क्या कहलाता है, फिर से सुनने की कोशिश करो, जंतु कोशिका का बाहरी आवरण क्या कहलाता है, तो आपको आंसर देना है मैम झिल्ली कहलाता है। फिर आपसे पूछा जाए कि प्लांट सेल का, है ना, एक्सक्रीट पार्ट या फिर प्लांट सेल का बाहरी आवरण जो है वो क्या कहलाता है, को-, पादप कोशिका का बाहरी आवरण क्या कहलाता है, तो तब आप क्या जवाब दोगे, बताओ भाई फटाफट से। संदीप जी, हाँ जी, दीपा, देखो सुनो, अगर तुम्हें क्वेश्चंस करने हैं ना बच्चे, इवनिंग वाली क्लास देख लो, है ना, इवनिंग वाली क्लास परफेक्ट है बच्चे, क्वेश्चंस वहां करवा रही हूँ, बिल्कुल परफेक्ट है। तुम देखो, पढ़ोगे नहीं कहीं भी जो है नहीं आपको दिक्कत आएगी कहीं पे, ठीक है। ओके मनीष जी धन्यवाद। अभी बताइए, देखो बच्चे, अगर प्लांट के बाहर की बात करूं, प्लांट, अगर मैं प्लांट सेल की बात करती हूँ, सपोज करो ये एनिमल सेल है, है ना, पर अगर मैंने इसके बाहर क्या बना दिया, अगर मैंने इस तरीके से इसके बाहर एक आवरण बना दिया, तो इसको क्या कहा जाएगा, इस आवरण को, ब्राउन वाले भाग को क्या कहा जाएगा, भित्ति कहा जाएगा, सेल वॉल कहा जाएगा। तो आपसे ये पूछा जाएगा कि भाई सेल वॉल जो है वो किसमें पाई जाती है, तो what the right answer is, आप कहेंगे मैम प्लांट सेल में प्रेजेंट होती हैं। सेल वॉल कहां पे प्रेजेंट होती हैं, प्लांट सेल में प्रेजेंट होती हैं। अब बच्चे सोचने वाली बात है कि मैडम पादपों को जरूरत क्यों पड़ी प्लांट की, आ, सेल वॉल की, क्यों प्लांट्स को सेल वॉल की जरूरत पड़ी और क्यों हम जैसे एनिमल्स को सेल वॉल की जरूरत नहीं पड़ी, कोशिका भित्ति की जरूरत नहीं पड़ी। तो भैया सीधी सी बात है, समझने की कोशिश कीजिए कि कोशिका भित्ति की जरूरत क्यों पड़ी पादपों को। भाई सर्दी होती है, गर्मी होती है, बरसात होती है, हर ऋतुओं में आप आ, मतलब आप, मैं, जानवर, है ना, मतलब एनिमल सेल, हम लोग क्या कर सकते हैं, अपनी सेफ्टी कर सकते हैं। पर बेचारे प्लांट्स का सोचो जो एक जगह पर स्थिर है, पेड़ को उठा के थोड़े ना लाओगे कि भैया बारिश आ रही है कहते अंदर आ जाओ, नहीं उठा के लाओगे ना, बोले भैया धूप लग रही है कहते आओ एसी में बैठो। तो भैया धूप लगे, बारिश आए, बसंत आए, ब-, क्या और कौन कौन सी ऋतु होती है, सर्दी आए, गर्मी आए, हर ऋतु में उसको सेफ्टी का कोई साधन नहीं है, कोई उसको अम्ब्रेला ला के नहीं देता कि भैया ये लो तुम जो है बारिश से बचो, तुम धूप से बचो, है ना।
तो इस कारण प्लांट्स ने अपनी हर कोशिका के बाहर एक बहुत ही आ, ऐसा आवरण बना लिया जो उसको, उसके उत्तकों को, उसकी कोशिकाओं को रक्षा प्रदान करे, और उसी आवरण का नाम जो है क्या रख दिया गया, Cell वॉल रख दिया गया। अभी तुम लोग, कई लोग क्या बोलते हो, देखो सुनो, देखो अरे पेन की बात थोड़े ना कर रहे हैं, पेन की बात नहीं कर रहे हैं, पर देखो जैसे मौसम परिवर्तित होता है तो कोशिकाओं को हम होता है, हो सकता है कि बहुत सारा वाष्पोत्सर्जन हो जाए, है ना, बहुत सारा वेपराइजेशन हो जाए, तो उस टाइम पे क्या होगा भाई, सारा पानी चला जाएगा प्लांट्स का, तो ये बात थोड़ी ना होती है, तो इसलिए उन्होंने अपने ऊपर आवरण बना लिया, ठीक है। हाँ चलो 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 अभी देखो, तो अगर मैं इसकी बात करती हूँ यहाँ पे Cell वॉल की, तो देखो Cell वॉल जो है वो सिर्फ किसमें प्रेजेंट होती है, प्लांट Cell में प्रेजेंट होती है। अब तुम कहोगे कि मैम हमारे शरीर में भी तो ऐसा होता है ना कि कठोर भाग होता है, है ना, तो देखो नहीं, वो आपकी डेड, डेड जो स्किन होती है वो होती है, आपकी मृत त्वचा जो है वो होती है। तो अगर उसको तुम कोशिका भित्ति मान बैठे हो तो बहुत ही बड़ी गलती कर रहे हो, ठीक है। तो ये कहानी है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे, बिल्कुल जसवंत जी बिल्कुल सही बोल रहे हो, ये जो प्लांट की जो Cell वॉल होती है मैम दरअसल बनी हुई किससे होती है, तो प्लांट की जो Cell वॉल है वो दरअसल बनी होती है सेल्यूलोज से। और सेल्यूलोज के बारे में मैंने शायद शाम वाली क्लास में तुमको पढ़ाया था कि मैम सेल्यूलोज के जो है वो क्यों बनी होती है, ठीक है। तो सेल्यूलोज की क्यों बनी है, क्योंकि सेल्यूलोज जो है वो किसका है, कार्बोहाइड्रेट है पहली चीज तो मैडम, और कार्बोहाइड्रेट है वो भी कौन से प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है मैडम, पॉलीसेकेराइड है। कौन से प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, पॉलीसेकेराइड। तो भैया जब आवरण ही बनाया है, जब आवरण ही बनाया है तो बिल्कुल मजबूत तो बनाना ही पड़ेगा ना। तो ऑब्वियस है मैम अगर सेकेराइड लेंगे तो पॉली लेंगे, जटिल कार्बोहाइड्रेट लेंगे, तभी जो है वो काम करेगा, आवरण का काम करेगा। अच्छा आपसे पूछे कवकों की कोशिका भित्ति, देखो अभी प्लांट की कोशिका की भित्ति की बात करूं तो मैडम सेल्यूलोज की बनी होती है, पर अगर आपसे पूछा जाए कवक, कवक समझते हो फंजाई, ठीक है ना, तो आपसे पूछा जाता है कि कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, कवकों की Cell वॉल किससे बनी होती है, बताओ भाई। कवक माने फंजाई, और उनके पास भी होता है, बताओ भाई, अरे बताइए फटाफट से। वेरी गुड दीपा, बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत बढ़िया। और कौन है भाई, बताओ फटाफट से आंसर। सचिन जी आंसर कीजिए फटाफट से, हम पूछ रहे हैं कवकों की कोशिका भित्ति। रेयॉन रेशा, हाँ बिल्कुल रेयॉन भी हम बात कर सकते हैं।
बताओ, आंसर नहीं कर रहे हो तुम, है ना? काइटीन की बनी होती है, बिल्कुल। कवकों की जो कोशिका भित्ति होती है वो किसकी बनी होती है भाई? वो बनी होती है काइटीन की। तो ध्यान रखिएगा कि जो कवक, जो फंजाई है, उनकी सेल वॉल मैम किसकी बनी हुई है? काइटीन की। तो प्लांट्स हो गए, कुछ शैवाल हो गए, है ना, तो इन सब के ऊपर क्या पाई जाती है? कोशिका भित्ति पाई जाती है। बोलो भाई, आया कि नहीं आया समझ में? जीवाणु में भी पाई जाएंगी, ठीक है, इस तरीके से। अब देखो नेक्स्ट चीज की, गुड मॉर्निंग लालू जी आ चुके हैं आप, बहुत बढ़िया। हाँ जी, चलो तो इतना समझ में आ गया। अब देखो, अब यहाँ पे बात करें कि मैडम जैसे आपकी सेल के ऊपर मेम्ब्रेन है, उसके ऊपर भाई हमने बोल दिया अगर प्लांट सेल होगी तो क्या होगा मैडम, सेल वॉल होगी। वैसे ही आपकी जो, आपका जो ये केंद्रक है, केंद्रक के ऊपर भी एक झिल्ली पाई जाती है, केंद्रक के ऊपर भी एक आवरण पाया जाता है, और इस आवरण को क्या कहा जाता है, इसको आ, केंद्रक झिल्ली कहा जाता है, यानी कि न्यूक्लियस है ना ये, इसलिए इसको न्यूक्लियोप्लाज्म भी कहा जाता है। तो आप लिख सकते हो कि इसको क्या कहा जाता है मैडम, इसको केंद्रक झिल्ली कहा जाता है। अब मैडम केंद्रक झिल्ली क्या करेगी, तो देखो भाई केंद्रक झिल्ली क्या करेगी, ये जो आपका न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस मेम्ब्रेन इसको कहेंगे, पहली चीज तो केंद्रक झिल्ली इसको कहेंगे। दरअसल आपके इस केंद्रक के अंदर बच्चे एक एक फ्लूइड होता है, अनुवांशिक पदार्थ होते हैं जो बाकी अंगों में ना चले जाएं, बाकी कोशिका के बाकी जगह पर ना चले जाएं, इसलिए एक क्या बना दिया, एक जो है पूरा आवरण यहाँ पे बना दिया है। पढ़ाई का मन नहीं है तो क्या पोयम सुनाए, पढ़ाई कर लो, है ना, पढ़ाई का मन नहीं है इनका। कौशल्या नमस्कार, क्या हो गया बिल गेट्स, चलो बताओ फटाफट से। तो देखो ये बात हो गई केंद्रक झिल्ली की। अब देखो इस केंद्रक के बाहर और इस कोशिका के अंदर एक फ्लूइड भरा हुआ होता है, एक लिक्विड भरा होता है, जिसको हम किस नाम से जानते हैं, जिसको हम लोग न्यूक्लियर साइटोप्लाज्म कहते हैं। अब बच्चे दो चीजें हैं जो बच्चे हर बार कंफ्यूज होते हैं, एक तो होता है तुम्हारा जीव द्रव्य, तो मैडम जीव द्रव्य क्या है, और एक मैं बात करूंगी कोशिका द्रव। तो कोशिका द्रव को और जीव द्रव को पहली बात तो कहते क्या है, और what the difference between nucleoplasm और साइटोप्लाज्म, सबसे बड़ा और मजेदार क्वेश्चन, ठीक है। चलो भाई सुनो, ठीक है, देखो देखो भाई देखो, तो यहाँ पे बात करें जीव द्रव्य, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसको हम प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई, प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, और उसको क्या बोलते हैं, इसको हम लोग साइटोप्लाज्म बोलते हैं। अब तुम लोग अगर सोचो कि भाई मैडम एग्जाम में कोशिका द्रव और जीव द्रव्य लिखा है, तो बिल्कुल नहीं लिखा आएगा। तुम सारे मिलके ना मेरे चश्मे के पीछे पड़ गए हो, बेचारा टूटने जैसी कंडीशन में हो गया है, पाप लगेगा अगर कोई मैं किस, किसी के कारण मेरा चश्मा टूटा तो। तो देखो इसको क्या कहा जाएगा, इसको प्रोटोप्लाज्म कहा जाएगा, और इसको क्या कहा जाएगा, इसको साइटोप्लाज्म कहा जाएगा। बताओ भाई what the difference between cytoplasm and protoplasm, tell me tell me, बताओ। अरे मैडम कहाँ चले गए थे, मैडम बीमार थी, अब टकाटक है, बिल्कुल बढ़िया, ठीक है। और तुम लोग क्या करोगे, फटाफट से आ जाओ भाई।
धर्मराज जी नमस्कार, गुड मॉर्निंग। चलो चलो चलो, तो देखो, अरे रॉबर्ट हुक भी आएगा, पहले समझ तो लो मैडम जीव द्रव्य और कोशिका द्रव्य होता क्या है। देखो, अरे रसमलाई कितने लोगों ने खाई है बताओ, रसमलाई कितने लोगों ने खाई है बताओ बताओ बताओ, रसमलाई से समझेंगे हम, ठीक है। अंगदीप बताइए, लालू जी भरोसा नहीं है, नजर लग जाए तो, हैं? <laughs> हाँ जी, देखो जसवंत जी समझाते हैं आपको कि प्रोटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म में अंतर क्या होता है। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज जो है यहाँ पे निकल के आता है, रसमलाई का एग्जाम्पल ले लो। रसमलाई देखिए तुमने, एक बॉल के अंदर, एक बाउल के अंदर क्या करते हैं, दो जो है रसमलाई, रसमलाई जो होती है ना, मतलब उसकी बॉल्स होती है और उसके ऊपर जो मलाई होती है वो ऐसे ही डाल के देते हैं रसमलाई, है ना। तो सुनो अभी देखो यहाँ पे देखें अगर हम लोग, है ना, तो साइटोप्लाज्म और जो है प्रोटोप्लाज्म में भी रसमलाई वाला ही सीन है। देखो क्या बोल रही हूँ, रसमलाई के उस, उस कप में से जो है वो बॉल्स जो होती है ना, वो तो हटा लो और सिर्फ अब वो मलाई मलाई बच गई। बोलो भाई बच गई कि नहीं बच गई? तो वो जो सिर्फ मलाई मलाई है वो सिर्फ लिक्विड लिक्विड पार्ट जो है वो तो आपका क्या कहलाता है, साइटोप्लाज्म। और उसके अंदर, उस कप के अंदर अगर आपने वो जो मलाई वाली, मलाई के अलावा वो साथ में जो बॉल्स होती है ना, क्या बोलते हैं यार उसको, तो वो भी अगर डाल दी, है ना, तो क्या हो जाएगा, वो पूरा कप मिलकर क्या कहलाएगा, मतलब मलाई भी साथ में हो और साथ में वो बॉल्स भी हो, तो उनको मिलाकर क्या कहेंगे, उनको मिलाकर कहेंगे हम लोग प्रोटोप्लाज्म। फिर से समझो, रसगुल्ले का डब्बा ले लो यार। <coughs> देखो भाई अभी देखो क्या बोल रहे हैं, रसगुल्ले का अगर डब्बा लेते हैं तो रसगुल्ले के डब्बे के अंदर क्या होता है भाई, रसगुल्ले होते हैं और वो के चाशनी होती है। तो क्या करो, अभी तो रसगुल्ले के हटा दो, रसगुल्लों को पूरा हटा दो, ठीक है। तो वो जो, जो चाशनी चाशनी बच गई वो तो पूरा क्या हो गया आपका साइटोप्लाज्म, ठीक है। और वहां पे वो जो रसगुल्ले हैं वो रसगुल्ले का काम कौन कर रहा है, यहाँ सेल के अंदर कोशिकांग कर रहे हैं। कोशिकांग माने कि सेल ऑर्गन कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर किसी सेल में से सेल ऑर्गन को हटा दिया जाए तो सिर्फ द्रव बचेगा, सिर्फ द्रव बचेगा, वो द्रव द्रव तो क्या कहलाता है, साइटोप्लाज्म कहलाता है। और उस द्रव के अलावा उस चाशनी के साथ साथ, उस चाशनी के साथ साथ यदि कोशिकांगों को भी ऐड कर दिया जाए, उस चाशनी के साथ साथ यदि कोशिकांगों को भी ऐड कर दिया जाए तो वो क्या कहलाते हैं भाई, वो आपका प्रोटोप्लाज्म कहलाता है। चलो चलो भाई, समझ में आया कि नहीं आया? बोलो भाई, बोलो बोलो फटाफट से जल्दी बताओ यार। और तुम लोग ना शेयर वेयर कर दो यार, मतलब ये बहुत गलत बात है, इतने दिनों बाद तो प्रॉपर रेगुलर क्लास लेने चले हैं। बोलो तो देखो अब अगर बात कर रहे हैं सिर्फ चाशनी तो साइटोप्लाज्म है और चाशनी के साथ साथ उसके अंदर क्या डाल दिए, सारे कोशिकांग डाल दिए, तो उसको मिलाकर क्या कह देते हैं, जीव द्रव्य या फिर कह देते हैं प्रोटोप्लाज्म। समझ में आ गया तो थम्स अप कर दो फटाफट से, बोलो भाई, ठीक है। तो that's a difference between protoplasm and cytoplasm. अब नेक्स्ट चीज की बात करते हैं मैडम। चलो ये, ये तो हमने पढ़ लिया कि भाई कोशिका क्या है, कोशिका के अंदर क्या है। अब कोशिका के अंदर आते हैं सेल ऑर्गन। देखो अब ये जो देखो बिल्कुल एक भी सेल ऑर्गन मैंने नहीं डाला है, केंद्रक को भी हटा दो, वो मिलाकर तो क्या कहला रहा है, साइटोप्लाज्म कहला रहा है। अब इसके अंदर मैं डालना शुरू करती हूँ आपके क्या, आपके आपके ये सेल ऑर्गन, जैसे कि ये मैंने माइटोकॉन्ड्रिया ले लिया, ठीक है, ये मैंने आपका गोल्जी बॉडी ले लिया, ये मैंने आपकी अंतःप्रद्रव्यी जालिका ले ली, राइबोसोम ले लिए, लाइसोसोम ले लिए, वैक्यूल्स माने कि आ, क्या बोलते हैं, रिक्तिकाएं ले ली। तो इस तरह से अब इनके अंदर जब कोशिकांग भी डाल दिए तो कोशिकांग और साथ में जो साइटोप्लाज्म है उसको ही आप लोग प्रोटोप्लाज्म के नाम से जानते हो। अब बात करते हैं मैडम कोशिका के बारे में। कोशिकाएं जो होती हैं बच्चों दरअसल जो है वो कितने प्रकार की होती हैं? तो कोशिकाएं जो हैं वो दरअसल दो प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती है मैडम? एक तो होती है आपके पास में प्रोकैरियोटिक। कौन कौन सी होती है? प्रोकैरियोटिक। कौन सी होती है भाई? प्रोकैरियोटिक सेल होती हैं मैम। दूसरी होती है यूकैरियोटिक सेल। कौन सी होती है? Eukaryotic cell. अब मैडम प्रोकैरियोटिक, अब मैं आपसे अगर ये पूछूं कि बताइए यूकैरियोटिक सेल किससे मिलकर बनी हुई है, आंसर करो। तारा राव पूछ रही है गाइस कैसे हो तुम सब, बताओ भाई गाइस बता दो तारा को कैसे हो तुम सब, बढ़िया हो? वेरी गुड तारा, बहुत बढ़िया। पैलेड ने की थी दिनेश जी, पैलेड नाम का एक साइंटिस्ट था जिसने राइबोसोम को डिस्कवर किया था। अभी सब पढ़ाएंगे, कतई पेशेंस रखो, ठीक है, एक एक चीज पढ़ाऊंगी, ठीक है। नवीन पढ़ लो तो फिर प्रिपरेशन कर रहे हो तो। हाँ जी, मैं क्या पूछ रही हूँ, यूकैरियोटिक कोशिकाएं जो है वो किससे मिलकर बनी होती हैं, आंसर करो, करो भाई करो, आंसर करो फटाफट से। यूकैरियोटिक कोशिकाएं जो हैं वो किससे मिलकर बनी होती हैं, जल्दी से कीजिए आंसर। देखो जब चोट लगती है अंगदीप तो आपके आपकी टिश्यू जो है वो हार्म होते हैं। अगर टिश्यू के साथ साथ आपकी सेल्स को भी हार्म होता है तो चोट के निशान रहते हैं, और यदि आपके टिश्यू को हार्म हुआ है तो चोट के निशान नहीं रहते हैं। तो इस तरीके से देखो भाई, समझो बात को। यहाँ पे बोला जा रहा है कि मैडम यूकैरियोटिक कोशिकाओं का निर्माण जो है वो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं करती हैं। मतलब यदि ये प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं क्या करेंगी, जब ये प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं जो है ये खुद ही आगे फर्दर डेवलप होकर किसका निर्माण कर लेती है मैडम, यूकैरियोटिक कोशिकाओं का निर्माण कर लेती हैं। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं जो होती है जिनको पहले पहली या फिर पुरानी कोशिकाएं कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, पुरानी कोशिकाएं कह सकते हैं, या फिर मैं ऐसी कोशिका कहूंगी जिसके अंदर केंद्रक, केंद्रक की बात कर रही हूं, केंद्रक या तो अनुपस्थित होता है, सुनिएगा भाई, या तो क्या होता है, अनुपस्थित होता है, या फिर मैडम अल्प विकसित होता है। क्या होता है? या तो अनुपस्थित होता है या फिर मैम कैसा होता है? अल्प विकसित होता है। हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे? हम बात कर रहे हैं प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं की। एक बात बताओ, मैंने लास्ट टाइम भी सेम एग्जांपल दिया था तुमको, सेल्यूलोज से नहीं बच्चे समझ जाओ। यूकैरियोटिक कोशिकाएं दरअसल प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं से ही मिलकर बनी होती हैं। मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं ने ही यूकैरियोटिक को बनाया है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं ही आगे डेवलप होकर यूकैरियोटिक कोशिकाओं में बनती गई, बनती गई, बनती गई और हमारा निर्माण होता गया। कुंदन जी तुम्हें किसमें पढ़ना है ये बता दो, ठीक? चलो तो समझो भाई बात को। वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल बिलगेट सही है। तो देखो भाई, यदि मैंने बात की प्रो, प्रो माने पुराना, कैरियोटिक माने केंद्रक। अरे भाई बताओ, पुराने नोकिया वाले फोन, वो जो स्नैक वाला गेम आता था, वो कितने लोगों ने देखा है और खेला है? देखा है ना। पुराने फोन जितना डेवलप आज का फोन, मतलब आज के फोन जितना डेवलप पुराना वाला फोन नहीं था। क्यों? क्योंकि देखो हर चीज विकसित होती है, उसको टाइम लगता है। तो पहले वो आज जैसी कंडीशन में वैसी नहीं थी, है ना। आज हम इतने डेवलप हैं पर पहले नहीं थे, आज हम इतने डेवलप हैं पहले नहीं थे, है कि नहीं? समझ में आया? तो देखो समझो यहाँ पे नवीन जी यही क्वेश्चन करवा रहे हैं, शाम वाली क्लास ले लीजिएगा अगर आपको क्वेश्चंस पढ़ने हैं तो। मैं यहाँ पे थ्योरी इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि आ, कुछ लोगों को थ्योरी चाहिए होती है। अगर किसी को क्वेश्चन देखना है शाम वाली क्लास लो, चार से पांच वाली, वहां क्वेश्चन करवा रही हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए तुमको, ठीक है। Very good very good very good Sundar ji. Eukaryotic में अस्सी भी पाया जाएगा बच्चे सुंदर, और सत्तर भी पाया जाएगा। थोड़ा सब्र रखो जरा, ठहरो, सब पढ़ाएंगे। तो देखो केंद्रक या तो अनुपस्थित होगा या फिर मैडम अल्प विकसित होगा। अच्छा अब बताओ कि भाई प्रोकैरियोटिक में जब केंद्रक ही पूरी तरह से डेवलप नहीं है तो क्या न्यूक्लियस मेम्ब्रेन डेवलप होगी क्या? क्या केंद्रक झिल्ली विकसित होगी क्या? बताओ भाई फटाफट से मैडम, होगी कि नहीं होगी? तो आप लिख सकते हो कि मैडम केंद्रक झिल्ली पूछा जाता है, केंद्रक झिल्ली किसमें अनुपस्थित होती हैं? तो what we can say, हम कहेंगे मैडम किसमें अनुपस्थित होती हैं? प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होती हैं। अरे बोलो आया क्या? स्टोन के बारे में बताऊं? ठीक है बता दूंगी केतन, ठीक है। चलो जी चलो, समझ में आया कि नहीं आया? तो क्या बोल रहे, केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित है। अब भाई सुनो, केंद्रक जैसा इतना इंपॉर्टेंट अगर सेल ऑर्गन ही किसी सेल में नहीं है तो बाकी सेल ऑर्गन की तो बात ही क्या करनी। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि कोशिकांग, मैं कहूंगी मुख्यतः या फिर अधिकांश बोलूंगी तो बेटर रहेगा। तो हम लिख रहे हैं कि अधिकांश कोशिका, अधिकांश अधिकांश कोशिकांग अनुपस्थित होते हैं। किसकी बात कर रहे हैं? अधिकांश कोशिकांग अनुपस्थित होते हैं। अधिकांश क्यों बोला? क्योंकि एक ऐसा कोशिकांग है मैम जो उपस्थित होता है, और वो एक कोशिकांग कौन सा है बताओ भाई, वो एक कोशिकांग कौन सा है? तो वो एक कोशिकांग होता है मैडम हमारा राइबोसोम। कौन सा होता है? राइबोसोम होता है। इस राइबोसोम की कहानी पहले समझो तुम। इस राइबोसोम की कहानी मैं बीच में इसलिए समझा रही हूं तुमको क्योंकि तभी तुम्हें ये राइबोसोम की कहानी समझ में आएगी। सुनो, पहले मैं राइबोसोम की बात कर रही हूँ, बाद में तो पढ़ाऊंगी ही पढ़ाऊंगी राइबोसोम, जब मैं सेल ऑर्गन पढ़ाऊंगी, पर यहां भी राइबोसोम समझ लो। दरअसल राइबोसोम जो होता है, सुनो भाई, राइबोसोम जो होता है वो एक प्रकार का क्या है मैम? एक प्रकार का सेल ऑर्गन है। मैं बॉडी ऑर्गन नहीं बोल रही हूँ, हमारे बॉडी के ऑर्गन तो हो गए आंख, नाक, हाथ, पैर, लंग्स, लीवर, किडनी, ये सब। परंतु मैम यहाँ पे मैं बात करूं, यहाँ पे मैं किसकी बात करूं, यहाँ पे मैं यदि राइबोसोम की बात कर रही हूं तो राइबोसोम सेल का कोशिकांग है, और ये राइबोसोम फर्दर दो टाइप के होते हैं। मैडम कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के होते हैं। और ये राइबोसोम बनाते क्या है? ये राइबोसोम मैम प्रोटीन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? प्रोटीन का निर्माण करते हैं। और यदि प्रोटीन का निर्माण कर रहे हैं भैया तो क्या बोलेंगे मैडम? दो टाइप के हैं, एक तो होता है सेवेंटी एस राइबोसोम और एक होता है मैडम एटी एस राइबोसोम। ये सेवेंटी एस राइबोसोम तो स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? स्वतंत्र अवस्था में। और स्वतंत्र अवस्था में कहाँ पर उपस्थित होंगे? ये उपस्थित होंगे आपके साइटोप्लाज्म में। किसमें उपस्थित होंगे? साइटोप्लाज्म। अरे बोलो भाई, पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था साइटोप्लाज्म? अरे उस चाशनी में है ये रसगुल्ला। ये रसगुल्ला कहाँ पर है? उस चाशनी, चाशनी के अंदर है। अरे बोलो भाई, समझ में आया कि नहीं आया? और ये जो एटीएस है ये बंधित अवस्था में पाए जाते हैं, मतलब किसी से जुड़े हुए होते हैं, है ना? मतलब क्या बोल रहे हैं? जुड़े होते हैं। और ये कहाँ पे उपस्थित होते हैं? तो आप कहोगे ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका। अब मैडम अंतःप्रद्रव्यी जालिका क्या है? अंतःप्रद्रव्यी जालिका का मतलब हो गया एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। माने कि ये खुद भी एक प्रकार का क्या है? ये खुद भी एक प्रकार का सेल ऑर्गन है। मान लो कि ये आपकी कोई एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है और इस, इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर कैसे इस तरीके से जो है, इस तरीके से जैसे मोती माला में पिरे हुए होते हैं ना, वैसे जुड़े होते हैं, ऐसे बंधित होते हैं, मूवमेंट नहीं करते हैं, बिल्कुल मूवमेंट नहीं करते हैं। ठीक है, बोलो भाई इतना समझ में आ गया तो थम्स अप करो। अरे वाह लंकापति रावण, बहुत बहुत मुबारकबाद भाई, बहुत बहुत मुबारकबाद। नाम क्या है तुम्हारा? अच्छा नाम तो रखा करो कम से कम, है। तो देखो भाई यहाँ पे ये दो कॉन्सेप्ट समझ लो कि मैडम खुली अवस्था में तो सत्तर एस रहेगा और बंधित अवस्था में एटी एस रहेगा, वो भी सिर्फ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर ही। तो बताओ अब हम चल रहे हैं प्रोकैरियोटिक सेल में। बताओ भाई प्रोकैरियोटिक सेल में जब केंद्रक नहीं है, जब कोशिकांग नहीं तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका नहीं, और अंतःप्रद्रव्यी जालिका नहीं तो मैडम एटीएस राइबोसोम तो नहीं रहेगा प्रोकैरियोटिक सेल में। तो मैडम कौन सा राइबोसोम रहेगा? तो एक ही तो राइबोसोम बचा है मैडम, वो है सेवेंटी एस।
जो कि कहाँ पे साइटोप्लाज्म में रहता है, तरल में तैरता रहता है। तो मैडम वही राइबोसोम रहेगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है एग्जाम में? क्वेश्चन पूछा जाता है कि मैडम राइबोसोम जो है सेवेंटी एस राइबोसोम, मात्र सेवेंटी एस राइबोसोम कौन से प्रकार की कोशिका में उपस्थित होता है? तो बताओ कौन से प्रकार की कोशिका होगी? बिलगेट्स कहाँ पर किए हैं तुमने, व्हाट्सएप पे किए हैं या फिर इंस्टाग्राम पे किए हैं? बताओ भाई क्या हो गया। शशि, शशि क्या बोलना चाह रही हो? ओके, क्लास डेली देखते हो कुमार जी, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। तो बोलो भाई राइबोसोम जो है वो कौन से प्रकार के पाए जा रहे हैं? प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में सेवेंटी एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। बोलो भाई फटाफट से। अरे वाह, मेरा डायलॉग मुझ पे ही लंकापति जी, सही है, सही जा रहे हो हैं। चलो चलो चलो, इतना समझ में आया। मतलब बंदित अवस्था वाले मुक्त स्वतंत्र अवस्था वाले राइबोसोम कहाँ पर हैं? आपके प्रोकैरियोटिक Cell के अंदर हैं। मैडम राइबोसोम है और कोई अंग नहीं है। साथ में अब देखो अनुवांशिक पदार्थ भी होते हैं। अनुवांशिक पदार्थ कौन से होते हैं भैया? डीएनए आरएनए। अब भाई अनुवांशिक पदार्थ तो होंगे ही होंगे। अब वैसे तो हमारी कोशिका के अंदर अनुवांशिक पदार्थ तो केंद्रक के अंदर होते हैं। किसमें? केंद्रक के अंदर होते हैं, परंतु यहाँ पे तो केंद्रक ही नहीं है, तो कहाँ रहेंगे? तो मैडम अनुवांशिक पदार्थ जो है वो कहाँ पे रहते हैं? वो भी साइटोप्लाज्म में तैरते रहते हैं। हमारे ऐसे तो बिल्कुल कवर ववर में रह के फाइव स्टार की तरह रहेंगे बिल्कुल, परंतु अगर इसकी बात कर लें तो ये इसके अंदर, ये प्रोकैरियोटिक Cell के अंदर डीएनए आरएनए जो है वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? साइटोप्लाज्म में जो है उपस्थित होते हैं। समझ में आ गया क्या? बोलो भाई। अब देखो, ठीक है ठीक है बिल गेट्स, आज देखती हूँ, अभी देखती हूँ क्लास के बाद ही, है ना, देख लेती हूँ। ठीक है, कम समझ आ रहा है दिव्या, क्या हो गया मुझे बताओ भाई, क्या दिक्कत आ रही है तुम्हें? मुझे व्हाट, अरे चलो मैम कम समझ, दिव्या रुको मैं समझाती हूँ तुम्हें, ठीक है ना। चलो सुनो, अभी बात करें डीएनए आरएनए की तो बात हो गई भाई साइटोप्लाज्म की। अब साइटोप्लाज्म की बात हो गई तो सुनो भाई, एक और डीएनए आरएनए के अलावा एक प्रोटीन होता है जिसको हिस्टोन प्रोटीन बोलते हैं। कौन सा प्रोटीन बोलते हैं? हिस्टोन प्रोटीन बोलते हैं। और ये जो आपका हिस्टोन प्रोटीन भी है वो भी आपके केंद्रक में ही उपस्थित होता था। चूंकि यहाँ पे केंद्रक ही नहीं है तो मैडम कहाँ रहेगा? तो यहाँ पे केंद्रक नहीं है तो मैडम कहाँ पे रह जाएगा आपका हिस्टोन प्रोटीन? आपके साइटोप्लाज्म उस चाशनी में ही रह जाएगा। चलो जी, अब फिर से समझ लो, मैं आपको बता देती हूँ। सुनो, समझो, बात को समझने की कोशिश करो। देखो दिव्या, और किसको नहीं आ रहा भाई समझ में? देखो भाई, अरे अशोक जी सुनो भाई, समझो, चलो चलो सुनो भाई, यहाँ पे, यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ किसकी, यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ, देखो मेरा टेलीग्राम चैनल है, नीरज मैम साइंस के नाम से, वहाँ पे तुम उसको ऐड कर लो, उसको ज्वाइन कर लो, सारी इन्फॉर्मेशन वहीं पे ही मिल जाती है तुमको, है ना, उसको ज्वाइन कर लो, ठीक है। उसमें मैं ये पीडीएफ वगैरह भी भेज दिया कर दूँ नीरज मैम साइंस के नाम से, ठीक है। चलो टेलीग्राम पे, ओके। अब देखो यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ प्रोकैरियोटिक की, तो प्रोकैरियोटिक की अगर बात करते हैं तो प्रोकैरियोटिक एक प्रकार की ऐसी कोशिकाएं होती हैं जो कि जिसके अंदर केंद्रक नहीं होता। ऐसे पुराने जीव, ऐसे पुराने जीव जो कि जब जब हमारा विकास होने लगा तो उनका निर्माण हुआ, जैसे जीवाणु, जीवाणु एक कोशिकीय है यार, तो एक कोशिकीय है, उसके बाद उसको ज्यादा तो मेहनत करनी नहीं है ना, तो कुछ शैवाल हो गए जो को जिनको ज्यादा मेहनत नहीं करनी होती, एक कोशिकीय जिनको ज्यादा अंगों की भी जरूरत नहीं है, है ना, कोशिकांगों की जरूरत नहीं है, तो ऐसे जीव जो है वो प्रोकैरियोटिक में रखे गए। पुराने जीव, उनके अंदर केंद्रक ही नहीं, नहीं था। दिव्या समझो, उनके अंदर केंद्रक नहीं था, तो मैडम केंद्रक ही नहीं है तो बताओ केंद्रक झिल्ली होगी क्या? मैडम नहीं होगी। अब जब केंद्रक जैसा इंपॉर्टेंट कोशिकांग ही नहीं है तो केंद्रक झिल्ली के अलावा कोई और अंग भी जो है वो भी नहीं होंगे, ठीक है, कोई और अंग भी जो है वहां पे नहीं होंगे। इतना समझ में आया? चलो अब देखो नेक्स्ट चीज की बात कर रहे हैं यहाँ पे, अब नेक्स्ट चीज की बात करते हैं, ठीक है। देखो नंबर की बात है तो मैं एक काम करूंगी, कमेंट सेक्शन में लिख दूंगी, ठीक है, अभी चुप रहो ऊपर, ठीक। चलो किसी को कोई मैसेज कर देना, मैं कर दूंगी, लिख दूंगी, रिप्लाई करवा दूंगी, ठीक है। चलो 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 सुनो भाई, तो अभी देखो यहाँ पे, चलो देखिए अब यहाँ पे बात करें केंद्रक होगा या तो अनुपस्थित होगा या फिर अल्प विकसित होगा, झिल्ली भी नहीं होगी। अब बात करें कोशिकांगों की, अब जब केंद्रक नहीं है तो माइटोकॉन्ड्रिया या फिर अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, ये के ये अवतारक काय और ना लाइसोसोम, कुछ नहीं होगा, तो अनुपस्थित लिख दिया। अब मैडम राइबोसोम की अगर बात करें तो एक ही तो कोशिकांग है जो कि राइबोसोम है, और राइबोसोम मैडम दो प्रकार का है, एक तो है आपका एक का सत्तर एस, एक है अस्सी एस। सत्तर एस राइबोसोम जो है वो क्या नहीं करता, वो स्वतंत्र अवस्था में रहता है, तो साइटोप्लाज्म तो है इसके पास में, है कि नहीं है प्रोकैरियोटिक Cell में, तो साइटोप्लाज्म होने के कारण इसके पास सेवेंटी एस राइबोसोम होते हैं, एटी एस राइबोसोम नहीं होते हैं। इसके बाद बात करते हैं डीएनए आरएनए की, तो डीएनए आरएनए जो होता है उसमें साइटोप्लाज्म प्रेजेंट, वो, वो भी कहाँ पे होंगे, साइटोप्लाज्म में ही होंगे। और एक प्रोटीन होता है जो कि अनुवांशिक पदार्थों को बनाने में हेल्प करता है, क्रोमोसोम को बनाने में हेल्प करता है, गुणसूत्रों को बनाने में मदद करता है, उस प्रोटीन का नाम होता है हिस्टोन प्रोटीन। वो तो होगा ही होगा ना, इनको भी तो आगे वृद्धि करनी है, तो इसलिए ये भी कहाँ पे प्रेजेंट होता है, साइटोप्लाज्म में। अब बताओ भाई समझ में आया कि नहीं आया, बताओ भाई फटाफट से, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आ गया दिव्या, बोलो बच्चे। तो देखो ये तो बात हो गई प्रोकैरियोटिक की। अब इसकी एग्जांपल देखो कि मैम प्रोकैरियोटिक Cell के अंदर कौन कौन से एग्जांपल आते हैं, प्रोकैरियोटिक Cell के अंदर कौन कौन से एग्जांपल आते हैं। तो देखो मैम प्रोकैरियोटिक Cell की यदि मैं बात करती हूँ, किसकी बात कर रही हूँ भाई, प्रोकैरियोटिक Cell की बात करती हूँ, तो प्रोकैरियोटिक Cell में जीवाणु आते हैं। कौन आते हैं भाई, जीवाणु आते हैं। साथ में कौन आते हैं, शैवाल आते हैं। शैवाल में आपने काई सुना है, काई, काई या तुम्हारे यहाँ पे कांजी कहते होंगे, जो पानी के अंदर ग्रीन ग्रीन कलर की होती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी या फिर नील हरित शैवाल भी बोलते हैं।
इसके ऊपर बच्चे क्वेश्चन आता है, नील हरित शैवाल का एक और नाम है, दूसरा नाम बताओ। यहाँ पे जितने क्वेश्चन बन पड़ते हैं मैं उसी तरीके से पढ़ाती हूँ ताकि आपके क्वेश्चन जो बने बस वही पढ़ाऊं, फालतू रामायण नहीं पढ़ाएंगे हम, ठीक है। हाँ जी नवीन जी, पर आंसर तो कर दो यार, क्या बोल रही हूँ मैडम, काई कहते हैं ना, हाँ काई कांजी जो भी कहते हैं। अब देखो नील हरित शैवाल को एक और नाम से जाना जाता है, नाम बताइए, बताइए। अरे काई कांजी तो है बच्चे, पर एक और नाम है जिसको साइनोबैक्टीरिया कहा जाता है। ये क्वेश्चन इतना पूछा गया है और आ भी सकता है। क्या कहा जा रहा है इसको? साइनोबैक्टीरिया कहा जाता है, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया। अब कोई दिमाग लगाओ, मैडम यहाँ तो आप शैवाल कह रही हैं, यहाँ पे आप बैक्टीरिया कह रही हैं, पहले आप तो बता दीजिए कि ये शैवाल है कि ये बैक्टीरिया है। तो ये जो नील हरी शैवाल होता है, ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी होती है, ना तो ये शैवाल है ना ये बैक्टीरिया है। पहले बैक्टीरिया बना, बैक्टीरिया से फिर बनता बनता जब ये डेवलप हो रहा था तो ये शैवाल बना भी ना, तो ये पूरी तरह से शैवाल रह पाया ना पूरी तरह से बैक्टीरिया रह पाया। तो इसको कहते हैं शैवाल जीवाणु, बैक्टीरिया व शैवाल के बीच की इकाई, मतलब मैं कह सकती हूँ जीवाणु व शैवाल के बीच की योजक कड़ी होती है। तो ये क्वेश्चन याद रखना कि जीवाणु और शैवाल के बीच की योजक कड़ी कौन सी है। तो बच्चे कौन सी होगी बताओ भाई फटाफट से। इसको क्या कह रहे हैं मैडम? साइनोबैक्टीरिया कहते हैं। क्या कहते हैं? साइनोबैक्टीरिया कहते हैं। गुड मॉर्निंग, बिल्कुल योजक कड़ी कहते हैं। समझ में आ गया? मतलब क्या है कि ना तो जीवाणु पूरी तरह से रह पाया ना पूरी तरह से शैवाल बन पाया। तो इसकी हम बात कर सकते हैं, ये यूनिट हो गई इन दोनों की। समझ में आ गया? तो ये बात हो गई दीपा। चलो तो ये क्लियर है। ये प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं की बात करें, आपसे पूछा जाए कि यूकैरियोटिक कोशिकाओं का निर्माण किससे हुआ है, प्रोकैरियोटिक कोशिका से ही जो है इसका निर्माण हुआ है। अब समझो, अब यहाँ पे बात कर रहे हैं मैडम किसकी, मैडम यूकैरियोटिक कोशिकाओं की। तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं के अंदर जो है आते कौन कौन है भाई, यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक अगर मैं सेल की बात करती हूँ जिसमें कौन कौन आते हैं, जिसमें कुछ कुछ शैवाल भी आएंगे और क्या आएंगे, प्लांट सेल भी आएंगी मैडम, एनिमल सेल भी आएंगी, और ऑब्वियस है हम एनिमल हैं तो ह्यूमंस भी आएंगे और एनिमल्स भी आएंगे, ठीक है। अब यूकैरियोटिक कोशिका माने हमारी कोशिका, बताओ क्या तुम्हारी कोशिका में केंद्रक होता है क्या? मैडम बिल्कुल केंद्रक उपस्थित होता है। मैडम क्या केंद्रक झिल्ली होती है क्या? बताओ भाई केंद्रक झिल्ली होती है क्या? हाँ जी भाई बिल्कुल केंद्रक झिल्ली भी उपस्थित होती है। मैडम क्या कोशिकांग होते हैं क्या? बिल्कुल हमारी कोशिकाओं के अंदर सभी में कोशिकांग भी प्रेजेंट होते हैं। मैडम और क्या क्या होता है और बताओ मैडम, डीएनए आरएनए कहाँ पे रहेंगे?
डीएनए आरएनए मैम कहाँ पर रहेंगे? तो जब केंद्रक है तो भैया केंद्रक में ही रहेंगे ना, केंद्रक नहीं होता तो साइटोप्लाज्म में रहते। मैडम हिस्टोन प्रोटीन कहाँ पर रहेगा? हिस्टोन प्रोटीन भी बच्चे कहाँ पर रहेगा? केंद्रक है तो केंद्रक में ही रहेगा। फिर बात करते हैं कि मैम राइबोसोम की, राइबोसोम मैडम कौन से प्रकार का पाया जाएगा? दिव्या राइबोसोम कितने बताए बच्चे? राइबोसोम बताए सत्तर और अस्सी एस। बोलो भाई बताए कि नहीं बताए? ठीक है, तो हमने बताया ना। अच्छा तो राइबोसोम कितने प्रकार का? दो प्रकार का, सत्तर और अस्सी एस। आज अर्पित नहीं आए, अर्पित की तबीयत खराब है? हाँ जी, अर्पित नहीं आए हो क्या आज? आज अर्पित टाइफाइड हो रहा था, कल अर्पित बता रहे थे, है ना? हाँ बिल्कुल, आरबीसी की सेल में केंद्रक नहीं होता बच्चे, अपवाद है वो, और अपवाद भी पढ़ेंगे, डोंट वरी, अपवाद भी पढ़ाए जाएंगे। तो राइबोसोम मैम जो है वो सत्तर एस भी होगा और अस्सी एस भी होगा। अब आप बोलोगे मैडम सत्तर एस तो उसमें था ना, तो इसमें क्या रजिस्ट्री करवा रखी है उसने कि भैया सत्तर एस तो मैं ही रखूंगा? ये बोलेगा मेरे पास तो साइटोप्लाज्म है तो मैं सत्तर एस भी रखूंगा। ये बोलेगा मेरे पास तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका भी है, तो मेरी मर्जी मैं तो अस्सी एस भी रखूंगा। इसलिए हम लोग डेवलप्ड सेल हैं, क्योंकि हम लोग यूकैरियोटिक कोशिकाएं रखते हैं। अरे प्लांट सेल प्रोकैरियोटिक नहीं है अंगदीप, प्लांट सेल भी यूकैरियोटिक है। क्या प्लांट के अंदर कोशिकांग नहीं होते हैं? हरित लवक नहीं होता है, तारककाय नहीं होते, सॉरी हरित लवक नहीं होता, या फिर आपके पास में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम सब होता है। प्रोटीन बनाते, प्रोटीन होता है ना प्लांट्स में, तो प्लांट्स की जो सेल है वो यूकैरियोटिक है। सिर्फ जीवाणु बोल दो और स्टार्टिंग वाले शैवाल बोल दो, बस वही प्रोकैरियोटिक में आते हैं। एक कोशिक जीव जो है वो किसमें आते हैं? उसमें, उसमें, और इधर भी एक कोशिक जीव आते हैं, पर डेवलप्ड एक कोशिकीय जीव आते हैं, जैसे कि कुछ क्या हो गए, प्रोटोजोआ हो गए। बोलो भाई, तो प्रोटोजोआ जो होगा वो नीरज मैम साइंस के नाम से है कुमार जी, ठीक है। बोलो बोलो, कंफ्यूजन दूर हो गया, चलो ठीक है, ओके ओके भाई, समझ में आ गया क्या? तो देखो ये कहानी किसकी पड़ी, यूकैरियोटिक की। अब यूकैरियोटिक मतलब कि हम की बात कर रहे हैं, है ना। अब देखो प्रोकैरियोटिक में तो क्या आ गए, कुछ जीवाणु आ गए, शैवाल आ गए, इसमें प्रोटोजोआस भी आ जाएंगे, ठीक है। बता तो दिया कुमार जी, बता दिया भाई, ठीक है, ओके ओके ओके। अर्पित की जगह आप आ गए, चलो बढ़िया। अभी देखिए नेक्स्ट देखिए, यूकैरियोटिक सेल हो गई। मैंने बोला साइटोलॉजी, तो साइटोलॉजी शब्द किसने दिया था? साइटोलॉजी शब्द किसने दिया था बताओ भाई। दिव्या आ गया क्या समझ में? साइटोलॉजी शब्द किसने दिया था?
बताओ। साइटोलॉजी शब्द जो है वो हर्टविंग नामक वैज्ञानिक ने दिया था। किसने दिया था? हर्टविंग नामक वैज्ञानिक ने दिया था। फिर आपसे पूछा जाता है फादर ऑफ साइटोलॉजी कौन है? कौन है भाई फादर ऑफ साइटोलॉजी कौन है? साइटोलॉजी माने कोशिका विज्ञान। तो फादर ऑफ साइटोलॉजी के जनक किसको कहा जाता है? हर्टविंग ने सिर्फ नाम दिया था, सिर्फ नाम दिया था कि भैया कोशिका का अध्ययन करोगे तो उसको साइटोलॉजी बोल दो। फिर फादर ऑफ साइटोलॉजी, फादर जिसने उत्पत्ति की, जिसने बताया दुनिया को कि कोशिका नाम की भी कोई चीज होती है, वो कौन होंगे? वो होंगे रॉबर्ट हुक। कौन हो जाएंगे भाई? रॉबर्ट हुक हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि इन्होंने मृत कोशिका को देखा था सबसे पहले। किसको? मृत कोशिका को देखा था। तो कोशिका तो थी ना भैया, जिंदा हो या मरी हुई हो क्या फर्क पड़ता है। तो रॉबर्ट हुक को फादर ऑफ साइटोलॉजी कहा जाता है। नहीं मिल रहा है? अरे मिलेगा मिलेगा, मैं लिंक दे दूंगी कमेंट सेक्शन में, कमेंट कर देना, ठीक है। चलो अब देखिए, उसके बाद में पूछा जाए फादर ऑफ इंडियन साइटोलॉजी कौन है? किसकी बात कर रही हूँ? फादर ऑफ इंडियन साइटोलॉजी बताओ भाई, फादर ऑफ इंडियन साइटोलॉजी कौन है भाई? अपने इंडिया में भी तो होंगे कोई जिन्होंने कोशिका के बारे में अध्ययन किया होगा। तो इंडिया में कौन थे जिन्होंने कोशिका के बारे में अध्ययन किया? तो भैया हमारे इंडिया में शर्मा जी के बच्चे बड़े फेमस हैं भाई। अपना क्रिकेट देख लो, हर जगह जोक देख लो, सब में शर्मा जी के बच्चे, शर्मा जी के बच्चे, शर्मा जी के बच्चे, पता नहीं क्या खिलाते हैं क्या पढ़ाते हैं, इतना इंटेलिजेंट होते हैं भैया। यहाँ पे भी इंडियन साइटोलॉजी भी कौन है? शर्मा जी के बच्चे ही हैं। नाम क्या है? ए के शर्मा। क्या नाम है? ए के शर्मा। तो नाम याद रखिएगा, शर्मा जी का ही लाडला ये भी ए के शर्मा, ठीक है, समझ में आ गई। चलो 1665 में डिस्कवर किया था सतीश, बिल्कुल सही बोल रहे हो, हाँ जी बिल्कुल यही बात है। चलो हाँ जी, शर्मा जी के बच्चे, क्लियर क्लियर, बोलो भाई बोलो। अब देखो साइटोलॉजी की बात कर ली, फादर अब मैं सबसे पहले पढ़ाऊंगी किसको? रॉबर्ट हुक की एक बुक थी, बुक का नाम बता दो बच्चे, बहुत सारा पूछा जाता है रॉबर्ट हुक की बुक के बारे में, तो कौन है रॉबर्ट हुक की बुक का नाम बताओ भाई फटाफट से। परमजीत जी बहुत ही बढ़िया, हाँ जी आंसर कीजिए फटाफट से। बात की जा रही है कि एक बुक भी लिखी थी रॉबर्ट हुक ने, और बुक का नाम क्या था बताओ? माइक्रोग्राफिया। क्या नाम था? माइक्रोग्राफिया था उनकी पुस्तक का नाम। कौन था? माइक्रोग्राफिया। किसने लिखी थी? रॉबर्ट हुक ने। अब ये बता दो कि इस माइक्रोग्राफिया बुक के अंदर आखिर में किसके बारे में बताया गया, बताओ। अब कॉमन सेंस, जिसमें बुद्धि प्रकाश सब होगा वो तो कर देगा, और जिसमें बुद्धि प्रकाश नहीं होगा वो नहीं करेगा।
बताओ, माइक्रोग्राफिया है तो माइक्रोग्राफिया में किसका अध्ययन किया गया था, किसके बारे में बताया गया था? बताओ भाई बताओ, अब जिसमें दिमाग होगा वो तो कर देगा। बताओ भाई फटाफट से आंसर करो। हाँ जी, प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है, क्यों नहीं मिल रही है कुमार जी? प्लेलिस्ट कैसे नहीं मिल रही भाई? प्लेलिस्ट में जाओ देखो मिलेगी। वैसे एक काम कर देते हैं हमारे यहाँ पे, आप एक काम पिन कर दो ना प्लेलिस्ट को, प्लेलिस्ट को पिन कर देंगे, अभी पिन कर देते हैं प्लेलिस्ट को, ये पिन जो कमेंट है उस पे है ना, तो प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा आपको। सेल के बारे में बताया था बच्चे, सेल के बारे में ऑब्वियस है भाई, रॉबर्ट हुक ने जब डिस्कवरी सेल को किया है तो बुक भी किसके बारे में लिखेंगे, माइक्रोग्राफिया में भी तो किसके बारे में बताएंगे, सेल के बारे में बताएंगे, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, ये जितने भी ये कमेंट जो पिन किया हुआ है वहां पे अभी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा आपको, ठीक है, तो ये कर लेना, ठीक है। बाकी कॉमेंट कर देना, मैं टेलीग्राम का लिंक दे दूंगी, ठीक। चलो तो ये कहानी है बच्चे, आज की क्लास में सेल साइटोलॉजी के बारे में कुछ पढ़ा है, बाकी कुछ चीजें हैं बहुत सारी, वो भी हम लोग रेगुलर जो है नेक्स्ट क्लासेस में पढ़ते रहेंगे। हालांकि मैंने ये सारी चीजें आपको मैराथन क्लास में पढ़ाई थी, पर बहुत सारे लोगों ने शायद मैराथन नहीं देखी थी, इसलिए मैं इस तरह से सीक्वेंस में पढ़ा रही हूँ, ठीक है। चलो क्लियर है बिल्कुल, बहुत सारी चीजों के बारे में बात करेंगे, तब तक के लिए गाइस धन्यवाद, thank you so.